स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से आलू ते बैंगन ते प्याज ते टमाटर पीसी सेटअप के अंदर, यानी कि हम लोग बात करने वाले हैं पोटैटो कैटेगरी के पीसी सेटअप के बारे में, और ये है indian pc setups का एपिसोड नंबर 28। तो यार वीडियो को एंड तक देखते रहना, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। अच्छा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और उस घंटे को जरूर दबा देना, क्योंकि हम कुछ ऐसे ही कमाल की पीसी रिलेटेड वीडियोस यार बनाते रहते हैं। और साथ में गाइस आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को स्पॉन्सर करा है हमारी खुद की वेबसाइट है, यानी कि modxcomputers.com ने। यहां से आप काफी सारे प्रीबिल्ड पीसीस परचेज कर सकते हैं एंड बहुत ही जल्द यहां पर आपको कस्टम पीसी का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। उसके ऊपर हम बहुत काफी टाइम से यार वर्क कर रहे हैं। साथ में अगर आपको अपने लिए पीसी कंपोनेंट्स बाय करने हैं तो आप उसका कॉम्बो यहाँ से बाय कर सकते हो, या फिर कुछ पीसी कैबिनेट्स भी अब यहाँ पर अवेलेबल कर दिए हैं मैंने, और धीरे धीरे हम यहाँ पर काफी सारे और ऐड करते जा रहे हैं, धीरे धीरे हम और स्टॉक अपना बढ़ाते जा रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको पेरिफेरल्स भी देखने को मिल जाएंगे एंड अब यहाँ पर एंटी स्पोर्ट्स का सामान भी अवेलेबल है, कीबोर्ड और माउस। और साथ में गाइस यहाँ पर आपको Windows 10 Pro की OEM की और रिटेल की भी देखने को मिल जाएगी। तो इन सभी चीजों की जो लिंक है वो मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर। साथ ही साथ आपको फर्स्ट पिन्ड कमेंट के अंदर जाके आप हमारी वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं एंड परचेज कर सकते हैं। सबसे पहली एंट्री हमारे पास आई है हिमांशु की तरफ से एंड सेटअप आप इनका देख सकते हो, काफी ज्यादा यार मिनिमल सा लगता है देखने में और बहुत ज्यादा एलिगेंट सी लुक हमें यहाँ पर प्रोवाइड कर देता है। आप वॉल्स देख सकते हो एकदम प्लेन व्हाइट इन्होंने कर रखी है एंड उसके आगे बिल्कुल एकदम साफ सुथरा सा अपना सेटअप बना रखा है। तो लुक्स वाइज तो यार इनका सेटअप काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है सच में देखने में। तो चलिए अब सीधा बात करते हैं हम लोग इनके पीसी स्पेक्स के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से Pentium dual core E two one eight zero, RAM यहाँ पर टोटल यूज कर रहे हैं चार जीबी, डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड इनके पास कोई भी है नहीं। और बाकी कैबिनेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं कोई बेसिक सी इंटेक्स की तरफ से। बात करें हम लोग इनके पेरिफेरल्स के बारे में तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं सैमसंग का कोई एच डी रेडी वाला कोई बेसिक सा मॉनिटर, माउस है इनके पास डेल का कोई सा बेसिक वाला वायर्ड माउस और कीबोर्ड भी इनके पास लॉजिटेक का। और स्पीकर यहाँ पर यूज कर रहे हैं आई बॉल के और एक इनके पास पोर्ट्रॉनिक्स का साउंड बार भी है। हेडसेट इनके पास सोनी का और बाकी जो इनकी डेस्क है वो इनकी कस्टम मेड है और मतलब कस्टम इन द सेंस मतलब रेडीमेड इनकी टेबल है ये। बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर केबल मैनेजमेंट के बारे में तो डेस्क के ऊपर तो बहुत बढ़िया काम कर रखा है, बिल्कुल भी यहाँ पर एक्स्ट्रा वायर्स कुछ भी देखने को नहीं मिलती, बस एक माउस की वायर दिखती है और बाकी जो कीबोर्ड है वो उन्होंने स्लाइडिंग ड्रॉर के ऊपर रखा हुआ है तो वहां से उसकी सारी वायर्स हाइड हो जाती हैं। वहीं अगर मैं कैबिनेट के अंदर बात करूं तो कैबिनेट के अंदर इन्होंने कोशिश तो करी है, बट हाँ इनकी भी कोई बहुत ज़्यादा गलती नहीं, क्योंकि जो यहाँ पर कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर खास केबल मैनेजमेंट जो वो नहीं करी जा सकती है। तो बाकी इन्होंने अपनी तरफ से तो थोड़े बहुत एफर्ट्स देने की कोशिश करी है, बाकी जो भी लग रहा है ठीक है। सजेशंस के बारे में बात करें तो देखो भाई आपका जो पूरा का पूरा पीसी है वो प्लेटफॉर्म ही इतना ज़्यादा पुराना हो गया और प्लस आपका जो प्रोसेसर है वो भी इतना ज़्यादा वीक है कि इसके अंदर आप डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड लगाना भी चाहो ना अगर गेमिंग करने के लिए तो भी आप खास फायदा नहीं उठा पाओगे। तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि जब भी आपको करना हो तो आप एक बार में ढंग से एक अपना पीसी बिल्ड करना और इसको जो है खास ज़्यादा कुछ अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। बाकी जो आप इसके अंदर यूज़ कर रहे हो बेसिक तो आपका काम कराई देता होगा, जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वगैरह, पावर पॉइंट चलाना, तो उस तरह के काम तो आपके इसके ऊपर हो ही जाते होंगे। और बाकी साइड में आपके पास एक लैपटॉप भी है, तो मतलब आपने अपने सेटअप के साइड में लैपटॉप भी रखा हुआ है, जो कि हो सकता है थोड़ा बहुत इससे आपको पावरफुल थोड़ी परफॉर्मेंस दे देता होगा। वैसे आपने बताया नहीं कि कौन सा है, बट हाँ मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि इससे तो थोड़ा सा बेटर ही होगा। और बाकी यार लुक्स वाइज तो आपका सेटअप बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, नीट एंड क्लीन और काफ़ी ज़्यादा एलिगेंट है। बस हाँ एक सजेशन और है कि भाई कपड़े के ऊपर रख के माउस मत चलाया करो, जो माउस पैड है डायरेक्टली उसके ऊपर रख के चलाओ। ये क्या कर रखा है, माउस पैड रखा है फिर उसके ऊपर कपड़ा रखा है फिर माउस को यूज़ कर रहे हो, तो उस कपड़े को हटा दो भाई, सीधा माउस को माउस पैड के ऊपर रख के चलाओ तो ज़्यादा आपको जो है बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा। बाकी आपका सेटअप यार बहुत ज़्यादा सुंदर लगा देखने में। Thank you so much Himanshu अपना सेटअप भेजने के लिए। अगली एंट्री हमको सबमिट करी है आयुष ने। सेटअप आप इनका देख सकते हो यार, काफी ज्यादा मतलब डर्टी सा सेटअप है, बिल्कुल भी यहाँ पर इन्होंने मैनेज नहीं कर रखा है। वायर्स भाई इधर से उधर इधर से उधर जा रही हैं और कुछ भाई हिसाब किताब ही नहीं है, बहुत ज़्यादा गंदा है, मिट्टी धूल सब कुछ है यहाँ पर। सोडा की बोतल पड़ी है, बिसलेरी की बोतल पड़ी है भाई, कपड़ा पड़ा हुआ है। थोड़ा सा यार साफ सुथरा कर लो अपने सेटअप को, सबसे पहले तो मैं यही एडवाइस आपको देना चाहूंगा। अब चलिए सीधा बात कर लेते हैं हम लोग इनके पीसी स्पेक्स के बारे में। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से कोर आई थ्री फोर्थ जेन वाला प्रोसेसर। रैम यहाँ पर टोटल यूज कर रहे हैं आठ जीबी चार चार गीगाबाइट की दो स्टिक्स। ग्राफिक्स कार्ड को ये यहाँ पर डेडिकेटेड यूज नहीं कर रहे हैं। और केबिनेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं कोई सी बेसिक सी सर्कल की तरफ से। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं लेनोवो का L one seven double one. Keyboard और माउस इन्होंने लिखा है चाइना। अब चाइना का मतलब पता नहीं क्या है, कोई बेसिक से यूज कर रहे होंगे, नाम तो ढंग से इन्होंने बताया नहीं है। बाकी हेडसेट के बारे में बात करें तो यहाँ पर यूज कर रहे हैं जेब्रॉनिक्स का जेब ड्यूक। डेडिकेटेड स्पीकर स्पीकर्स इनके पास कोई है नहीं। और बाकी इन्होंने बताया कि इनके पास एक बोया का बी वाई एम वन वाला माइक्रोफोन है जो कि कभी-कभी कुछ रिकॉर्ड वगैरह करने के लिए यूज कर लेते हैं। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यहाँ पर यूज करते हैं कोडिंग के लिए, यूट्यूब वीडियो के लिए। अब देखो भाई यूट्यूब वीडियो एडिटिंग के लिए मैं अगर बताऊं तो थोड़ा सा इनको स्ट्रगल डेफिनेटली यार करना पड़ता होगा एडिटिंग में, बट हाँ जैसे तैसे इनकी एडिटिंग हो जाती होगी इसके ऊपर। और वहीं अगर मैं कोडिंग के बारे में बात करूं तो वो तो खैर इसके ऊपर आराम से हो जाती होगी, इनको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं आती होगी। मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो भाई यहाँ पर तो काफी ज्यादा बुरा हाल है। केबल मैनेजमेंट की बात करूं अगर मैं इनके केबिनेट के अंदर, तो यहाँ पर तो इन्होंने भाई बिल्कुल भी कोशिश नहीं करी है, बस ऐसी वायर्स थोड़ी बहुत डली हुई है, बस थोड़ा बहुत इन्होंने टाइप करने की कोशिश करी है वायर्स को, बट हाँ थोड़ा सा अगर टाइम देते तो इससे इंप्रूव वैसे कर सकते थे। वैसे खैर कैबिनेट भी काफी ज्यादा ओल्ड फैशनड है एंड इसके अंदर आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती केबल मैनेजमेंट करने की, तो इनकी भी कुछ बहुत ज़्यादा गलती भी नहीं है यहाँ पर। बट हाँ डेस्क के ऊपर तो मैं कहना चाहूँगा भाई बहुत ज़्यादा गंदगी है, कुछ भी पड़ा हुआ है भाई, सोडा की बोतल पड़ी है, बिसलेरी की बोतल पड़ी है, कपड़ा पड़ा हुआ है, यार थोड़ा सा इसको साफ कर लो यार, थोड़ा सेटअप है तो इसको थोड़ा साफ सुथरा रखो यार, फिर अच्छा लगेगा। और थोड़ा सा इसके अंदर ना जो केबल्स ऐसे पड़ी हुई है, आपका माइक ऐसे यूं ही पड़ा हुआ है, तो इसको भी थोड़ा सा फोल्ड करके अच्छी तरीके से रखा करो। अब बात करें हम लोग सजेशन के बारे में, तो देखो भाई सबसे पहले तो आपको अपने सेटअप को साफ करना है। सबसे बड़ा सजेशन तो मेरी तरफ से पहले यही है कि भाई अपग्रेड अपग्रेड तो भाई बाद में देखते रहेंगे, पहले इसको थोड़ा सा साफ कर लो।
उसके बाद आपके अगर मैं अपग्रेडेशन के रिगार्डिंग अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर आप डेफिनेटली आप आई थ्री का फोर्थ जन यहाँ पर यूज कर रहे हो। तो वैसे आपने ये तो नहीं बोला कि आप इसको गेमिंग के लिए यूज करते हो, बट हाँ इफ इन केस अगर आपका मन करे तो आप इसके ऊपर गेमिंग भी कर सकते हो। अगर आप एक सेकंड हैंड कोई सा ग्राफिक्स कार्ड बाय कर लेते हो, जैसे कि ten fifty T I, R X five seventy, अगर वो आप इसके अंदर लगा दोगे तो मैं ये मानता हूं आपका सेवन ट्वेंटी पी मॉनिटर है तो आप सेवन ट्वेंटी पी के ऊपर आराम से गेमिंग कर पाओगे, ठीक है। बस आपको थोड़ा सा अपना सेटअप को इंप्रूव करने की जरूरत है। और एक यूज्ड आप एक R X five seventy, ten fifty T I, G T X nine sixty हो गया या फिर, अ, जी टी एक्स सेवन सिक्सटी हो गया, आप अगर इसको लगा लेते हो तो आप आराम से फिर इसके ऊपर गेमिंग भी एंजॉय कर पाओगे। तो बस यार यही कुछ सजेशन थे मेरी तरफ से। अगर आप इनको इंप्लीमेंट कर लोगे तो आपका सेटअप यार बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। Thank you so much Ayush अपना सेटअप भेजने के लिए। अब अगली एंट्री हमको भेजी है आयुष ने। सेटअप आप इनका देख सकते हो, उन्होंने एक व्हाइट कलर की एक टेबल के ऊपर अपना पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है एंड काफी ज्यादा नीट एंड क्लीन लुक और काफी ज्यादा एक बढ़िया सा लुक यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। डेस्क आप भी देख सकते हो इनको, आई गेस इन्होंने कस्टम मेड अपनी खुद ही बनवाई है ये टेबल, जो कि सच में यार काफी अच्छी लग भी रही है। अब देखो ये जो यहाँ पर पीसी यूज कर रहे हैं वो आता है डेल की तरफ से, उनका प्री बिल्ड पीसी है यहाँ पर यूज कर रहे हैं। एंड इसके अगर मैं स्पेक्स के बारे में बात करूं तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से Pentium J three seven one zero, RAM इनके पास फोर जी बी, ग्राफिक्स कार्ड इनके पास कोई डेडिकेटेड है नहीं, वही आई जी पी यू के ऊपर इनका सिस्टम चल रहा है। और हार्ड ड्राइव इनके पास वन टी बी की और कैबिनेट इनके पास वही जो डेल की है, डेल का प्रीबिल्ड पीसी है तो डेल की कैबिनेट यहाँ पर लगी हुई है। बात करें हम लोग पेरिफेरल्स के बारे में तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं कॉम्पैक्ट का बी टू जीरो वन जो कि टेन एटी पी सिक्सटी हर्ट्ज वाला एक मॉनिटर है। कीबोर्ड और माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं एक वायरलेस कॉम्बो जो कि आता है अगेन डेल की तरफ से। स्पीकर है इनके पास फिलिप्स के, कोई से पता नहीं क्या अजीब सा मॉडल नेम इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है। और बाकी इनके पास एक प्रिंटर भी है जो कि आता है एचपी की तरफ से, उनका लेजर जेट टेन ट्वेंटी प्लस। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यूज करते हैं बेसिक होम यूज के लिए। अब जैसे कि मान लो पावर पॉइंट चलाना है, एक्सेल चलाना है या फिर कुछ ब्राउज करना है इंटरनेट के ऊपर, तो बस इन्हीं कामों के लिए इनको अपना पीसी यूज करना होता है। तो हाँ उस हिसाब से इनको जो है ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पर मिल जाती होगी आराम से। इसके ऊपर जो भी इनको ब्राउजर वगैरह यूज करना होता होगा आराम से सब कुछ करा देता होगा। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल चलाना है, वर्ड चलानी है, इस तरह का कुछ बेसिक काम जो होता है वो आराम से इसके ऊपर हो जाओ हो जाता होगा, जो कि होम यूज के हिसाब से होता है। अब मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो केबल मैनेजमेंट का काम इन्होंने अपने डेस्क के ऊपर तो काफी बढ़िया कर रखा है। अब क्योंकि यहाँ पर वायरलेस कीबोर्ड माउस का कॉम्बो यूज कर रहे हैं तो उस वजह से वायर यहाँ पर जो है काफी ज्यादा कम हो जाती है। और वहीं अगर मैं कैबिनेट के अंदर बात करूं तो भाई क्योंकि ये प्रीबिल्ड पीसी है, ओएम पीसी है डेल की तरफ से, तो देख सकते हो यहाँ पर भाई कोई भी वायर एक्स्ट्रा हमें कुछ भी ऐसे खास देखने को नहीं मिलती, सारी केबल्स जो भी है वो इसके अंदर हिडन आती है। अच्छा एक चीज और है इनके सेटअप के अंदर जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, इन्होंने अपने सेटअप के ऊपर एक टीवी भी लगा रखा है जो कि ये थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट पर्पस के हिसाब से यूज कर लेते होंगे। तो उसके पीछे इन्होंने जो है व्हाइट कलर की एलईडी स्ट्रिप लगा रखी है और अपने मॉनिटर के पीछे भी लगा रखी है। तो जब भी ये अपनी स्ट्रिप्स को जो ऑन करते हैं और जो पीछे से व्हाइट कलर का ग्लो निकलता है ना भाई, वो सच में बहुत ज्यादा प्यारा लगता है और इनके सेटअप को जो बहुत बढ़िया एक लुक यहाँ पर प्रोवाइड कर देता है। अब सजेशंस के बारे में बात करें तो भाई देखो एज सच तो मेरे पास कोई भी सजेशन नहीं है, क्योंकि आपने खुद ही बताया कि आपको बस एक होम यूज के हिसाब से बेसिक सा पीसी चाहिए, तो हाँ उतनी परफॉर्मेंस आपको आराम से इससे मिल जाती होगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती होगी। और वैसे भी डेल का यार प्रीबिल्ड पीसी इसके अंदर खास कुछ अपग्रेड कर भी नहीं सकते।
और बाकी आपने केबल मैनेजमेंट के रिगार्डिंग जो भी काम यहाँ पर कर रखा है, मेंटेनेंस के रिगार्डिंग सब कुछ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो हाँ, आपका सेटअप जो है वो काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड है, आपको कुछ भी यहाँ पर अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। बाकी आपका सेटअप यार काफ़ी ज़्यादा पसंद है। Thank you so much Ayush अपना सेटअप भेजने के लिए। अगली एंट्री हमको सबमिट करी अतानु ने, सॉरी अगर आपका नाम मैंने ढंग से प्रोनाउंस नहीं करा हो तो। बाकी सेटअप आप इनका देख सकते हो, यहाँ पर एक बेसिक से अगेन टेबल के ऊपर इन्होंने अपना पूरा का पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है। और यहाँ पर मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि दो यूपीएस यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक यूपीएस कम नहीं था क्या कि दो दो यूपीएस यहाँ पर लगाने पड़ गए। खैर, और अब चलिए सीधा बात करें तो सबसे पहले हम लोग इनके पीसी स्पेक्स के बारे में। तो पीसी इनका अगेन मेरे को जैसे कि देख के समझ में आ रहा है वो ये है कि इनका ये एक एचपी की तरफ से प्री बिल्ड पीसी है। अब इसकी स्पेक्स के बारे में बात करें तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल का core i three four one seven zero, जो कि आई थ्री की फोर्थ जेन वाला प्रोसेसर है। रैम यहाँ पर टोटल यूज कर रहे हैं छह जीबी और ग्राफिक्स कार्ड कोई यहाँ पर डेडिकेटेड यूज नहीं कर रहे हैं। और बाकी कैबिनेट यहाँ पर यूज कर रहे हैं एचपी की तरफ से। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर आता है अगेन इनका एचपी की तरफ से, जो कि है 19 यूएस, जो कि ten eighty p sixty hertz वाला मॉनिटर है। कीबोर्ड और माउस है इनके पास बेसिक से, वो भी एचपी की तरफ से आता है अगेन। हेडसेट इनके पास कोई है नहीं, स्पीकर इनके पास क्रिएटिव के। अच्छा देख सकते हो यहाँ पर ये टोटल दो मॉनिटर यूज कर रहे हैं, लेकिन मैंने एक इसलिए बताया क्योंकि इनका एक ही मॉनिटर इनके पीसी से कनेक्टेड है, जो दूसरा वाला है ना उसके ऊपर ये कुछ सीसीटीवी फुटेज है जिसको ये देखते रहते हैं, मतलब सीसीटीवी से इन्होंने जो कनेक्ट कर रखा है और जो भी उसकी लाइव व्यू वगैरह है वो ये इसके ऊपर देखते रहते हैं। अब मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो केबल मैनेजमेंट का काम इन्होंने अपने कैबिनेट के अंदर जो है जो भी बेस्ट पॉसिबल हो सकता था वो करने की कोशिश करी है। और वहीं अगर मैं डेस्क के ऊपर बात करूं तो यहाँ पर हालात जो है थोड़े से खराब हैं, बट हाँ थोड़ा सा और इंप्रूव कर, करा जा सकता है। जो भी वायर दिख रही है उसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से मैनेज डेफिनेटली यार करा जा सकता है। बाकी इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यूज करता है जावा प्रोग्रामिंग के लिए, माइनर एडिटिंग के लिए, या फिर कभी-कभी ये सिंपल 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 से जो गेम्स है वो ये इसके ऊपर खेल लेते हैं, जो कि इनके पीसी के ऊपर थोड़े बहुत चल जाते होंगे। अब कोई भी बेसिक काम करना होता होगा तो उस हिसाब से तो इनको काफी ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पर मिल जाती होगी, बट हाँ अगर इनको गेमिंग करनी है, जैसे कि इन्होंने बताया कि कभी-कभी इसके ऊपर गेमिंग भी कर लेते हैं तो बेसिक गेम ही खेल पाते होंगे, कुछ बहुत ज़्यादा इनको खास मजा नहीं आता हो क्योंकि डेडिकेटेड कोई भी ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पर यूज नहीं कर रहे हैं। तो अगर आप गेमिंग इसके ऊपर करना चाहते हो तो आई थ्री की फोर्थ जेन है, एक ठीक ठाक सा आप ग्राफिक्स कार्ड भी इसके साथ में पेयर कर सकते हो। G T X nine sixty, seven sixty कोई भी आपको सेकंड हैंड में मिलता है आप इसके अंदर लगा सकते हो। और बस हाँ थोड़ा सा ये देख लेना कि जो प्रीबिल्ड पीसीज होते हैं ना ये एचपी वगैरह के और डेल वगैरह के, इनके अंदर क्लियरेंस का बहुत ज़्यादा इशू होता है, तो थोड़ा सा देख लेना कि जो ग्राफिक्स कार्ड ले रहे हो वो इसके अंदर फिट आ भी रहा है या फिर नहीं आ पा रहा है। बाकी आपका सेटअप यार काफी ज़्यादा अच्छा है, बस खाली आपको थोड़ा सा जो इसको मेंटेन करना पड़ेगा, जो आपने वायर्स वगैरह इधर उधर से फैला रखी है उसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से अरेंज करना पड़ेगा। तो हाँ थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट फिर आपको जो यहाँ से लुक मिलेगा वो काफी ज़्यादा अच्छा है। और बाकी जो मैंने आपको सजेशंस दिए थे उनको इंप्लीमेंट कर लोगे तो और भी ज़्यादा आप इंप्रूव इसको कर सकते हो। Thank you so much Atanu अपना सेटअप भेजने के लिए। सो आई होप कि ये सभी सेटअप्स यार आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। पसंद आया तो यार वीडियो को अभी के भी लाइक कर दो, साथ में इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और भाई इंस्टाग्राम के ऊपर भी जरूर से फॉलो कर लेना और डिस्कॉर्ड भी ज्वाइन कर लेना, इनकी भी लिंक्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।